तो आये देखते हैं कि रोकड बही के शेश की आधार पर बैंक समाधान विवरेंट किस प्रकार बनाया जाता है यहां पर हम रोकड बही के डेबिट शेश और रोकड बही के क्रेडिट शेश दोनों के आधार पर बैंक समाधान विवरेंट से सम्मन्दित क्रियात्मक प्रश दूसरा 25 मार्ष को पांसर रुपए का एक चेक बैंक में जमा किया गया जिसका संग्रहंड 2 अप्रेल को हुआ तीसरा, 26 मार्श को विजय को जारी किया गया 1000 रुपए का चेक भुपतान हेतु 4 अप्रेल को प्रिस्थित किया गया चौथा, एक ग्राहक ने 750 रुपए सीधे बैंक में जमा किये जिसके सूचना 7 अप्रेल को हुई पाचवा, बैंक ने 500 रुपए बीमा प्रिमियम के दिये जिसका लेखा रोकड बही में नहीं किया गया इस प्रेश्ण में हम देख रहे हैं कि एक बैंक समाधान विवरेंट कत्रह में तयार करना है और इसको हल करने के लिए जो हमारा आधार होगा वो होगा रोकड बही के अनुसार बैंक शेष तो क्योंकि रोकड बही के अनुसार बैंक शेष यहां पर दिया गया है इसे हम यह मानेंगे कि यह रोकड भही के अनुसार डेबिट शेश है और इसे सबसे पहले हम अपने इस प्रारूप में जो फाइनल इमांट का जो कॉलम है नेट इमांट का जो कॉलम है वहाँ पर हम लिख देंगे नौ हजार साथ सो पचास नाइन थाज़न सेवन हंट्रिप्टी बैलेंस एस पर कैश्बुक डिविट अब हम इसमें से जो पॉइंट दिये गए है चार पॉइंट इसके अलावा उन में हम देखेंगे कि कौन-कौन से पॉइंट इसमें प्लस करने है और कौन-कौन से पॉइ दिख रहा है जिसके अंतरगत 26 मार्च को विजय को जारी किया गया चार अपरेल को भुगतान ही प्रस्तुत हुआ यानि कि 31 मार्च को जबकि 31st March 2000 को जबकि बैंक समाधान विवरेंट हम क्लोज कर रहे थे अकाउंट तब तक यह चेक बैंक में जमान नहीं किया गया था इसका मतलब यह किसमत की अंतरगत आएगा निर्गमित चेक जो भुकतान हे तुप रस्तुत नहीं हुए चेक इसुट बट नौट प्रेजेंट पॉर पेमिंट तो यह प्लस का पॉइंट है जोडेंगे हम इसको और यहां पर हम इसको एड कॉलम में लिखेंगे चेक इसुट बट नौट में जमा कर दिए तो जब हम अपना टेबल देखते हैं तो वहां पर हम देख रहे हैं कि ग्राहाक सीधे बैंक में पैसा जमा कर देता है तो उस कंडिशन में अगर रोकड बही का डेबिट शेश है तो वह प्लस में आ जाता है तो यह भी एक प्लस का पॉइंट है जिसे हम स सीधा भुपतान या पिक डारेक्ट पेमिंट बाइद कस्टमर इंटू बैंक 750 अब उसके बाद के जो दो पॉइंट बचते हैं सेकंड पॉइंट 25 मार्च को 500 रुपए का एक चेक बैंक में जमा किया गया जिसका संग्रेंट 2 अप्रेल को हुआ अब क्योंकि यह चेक बैं तो यह माना जाएगा कि संग्रा है तु भेजा गया चECK असंग्रेंट चैक पेड इंट इसके अंतरगति आएगा और रोकड बही का डेबिट शेय तो संग्रा है तू भेजे गया चेक असंग्रेंट अज़ोंने पर मायनस किया जाता है तो यह मायनस में फॉस्ट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे और नेक्स्ट आपर फिप पॉइंट देख रहे हैं बैंक ने पास्तो रुपया बीमा प्रीमियम के दिये जिसका लेखा रोकड बही में नहीं किया गया तो यह पॉइंट हमें अपने टेबल में देखा था कि अगर बैंक ने कोई वह बीमा प्रीमियम इस तरह के दिये हैं लेकिन उनका लेखा अभी तक रोकड बही में नहीं किया है हमने और अगर रोकड बही का डेबिट शेष हमारा आधार है तो इस कंडिशन में यह घटाया जाएगा और हम इसको लेस के कॉलम में लिख देंगे अब बीमा प्रीमियम बैंक द देंगे और अगर हम इसमें रोकड बही के अनुसार डेबिट शेष जोडते हैं तो यह टोटल अमांट हो जाती है 11500 और इसमें से हम घटाई जाने वाली दोनों मदों को जिसमें 500 और 500 के एंट्री की गई है याने टोटल 1000 को माइनस कर देते हैं तो जो हमारा आनसर आता है 10500 वह हम मानेंगे कि पास बुप के अनुसार शेष है जैसे कि हमने पहले भी देखा कि अगर हम आधार मानते हैं रोकड बही के डेबिट शेष के तो जो आंसर हम फाइंड आट करते हैं वह आता है पास बुप के अनुसार शेष और यह आ जाएगा हमारा 10500 मिसर्स राम प्रसाद एंड संस के पास बुप में 5400 रुपए का जमा शेष 31 दिसंबर 2009 को था रोकड बही से तुलना करने पर निमने तथे प्रकट हुए पहला 1500 रुपए के चेक निर्गमित किये गए थे किन्तु 1000 रुपए के चेक भुपतान के लिए प्रस्तुत किये गए दूसरा बैंक वे के 10 रुपए बैंक दौरा डेबिट किये गए तिसरा बैंक वे के 100 रुपए ब्याज जमा किये गए चौथा, एक सो साट रुपे का चेक ग्राहकों से मिला जिसका रोकर बही में तो लेखा कर दिया गया, किन्तु बैंक भेजना भूल गया पांचवा, 250 रुपे का एक चेक बैंक भेज दिया गया तथा बैंक द्वारा जमा कर दिया गया किन्तु रोकड वही में इसका लेखा नहीं किया गया छटवा, 29 दिसंबर को 800 रुपे का एक चेक बैंक में जमा करने के लिए भेजा गया जो 31 दिसंबर तक जम्मा नहीं हो सका बैंक समधान विवरन तैयार केजिए इस प्रेशन में हम देख रहे हैं कि यहां पर जो शेश दिया गया है 5400 वो पास्बुक का क्रेडिट शेश है और अब हम पास्बुक के क्रेडिट शेश के आधार पर इसके कैलकुलेशन जब करेंगे तो लास्ट में हमारा जो हमको आंसर मिलेगा वो हमारा रोकर वही का डेबिट शेश कहलाएगा जिस तरह से हमने इसके नियमों को पढ़ा उसके अनुसार और आब आये देखते हैं कि जब पास्बुक का क्रेडिट शेश होता है तो उस कंडिशन में हम कौन-कौन सी मदों को इसके अंतरगत जोड़ते हैं और कौन-कौन सी मदों को घटाते हैं तो सबसे पहले यहां पर हम फॉर्मेट में लिखेंगे बैलेंस ऐस पर पास्बुक के अनुसार संबकरन शेश 5400 और इसको हम दो भ पॉइंट है में लिखते जाएंगे तो फर्स्ट हमारा पॉइंट है 1500 के चेक निर्गमित किये थे किन्तु 1000 के चेक भुगतान के लिए प्रस्तुत किये गया इस टॉपिक को जब हम अच्छे से समझेंगे इस पॉइंट को तो हम यहां पर देख रहे हैं कि हमने 1500 का चेक इ प्रस्तुत रहा 31 दिसमबर तर तो यह जो पॉइंट है जारी किये गया चेक भुगतान के लिए प्रस्तुत इसको जब हम अपने टेबल में देखते हैं तो यह लेस का पॉइंट है यानि कि किस दशा में जबकि पास्ट का शेज जो है वो क्रेडिट होगा तो उस दशा मे यह माइनस का पॉइंट है तो इसको हम माइनस के अंतरगत लिख देंगे फर्स्ट पॉइंट डालकर चेक जारी किये गये किन्तु भुगतान के लिए अब रस्तुत चेक इशुट बट नॉट प्रेजेंट तिल नौ 500 ही अमाउंट हम लिखेंगे और यहां पर हम इनर कॉल में हम इसकी अमाउंट लिखेंगे 500 सेकेंड बैंक वे 10 रुपए बैंक द्वारा डेबिट किये गए बैंक एक प्रकार का बैंक चार्ज है और जब हमने टेबल देखा था तो वहां हमने देखा था कि बैंक एक्सपेंसेज उस दशा में जबकि पास्बुक का क्रेडिट से बैंक पॉइट गारें चांप आध हैं तो यहां पर हम इसको एड़ कर देती है तो हम इसको एड़ कॉलम में लिख लेंगे बैंक एक स्कुन सिस फस्वाइन लूपिस उसके बात थरट पॉइंट हो हमारा इंप क्रेडिटेट एंड इंड़ेस ऑनडर को जो हम पुएद्व वो माइनस होता है इसमें तो 100 को हम यहाँ पर माइनस कर देंगे और सेकेंड पॉइंट हम लिखेंगे यहाँ पर ब्याज बैंक द्वारा समाकलन किया गया इंटर्स एक पॉइंट हम देख रहे हैं और इसका लेखा भी हमने रोकडबही में कर दिया लेकिन अभी तक हमने इसको बैंक नहीं भेजा अब क्योंकि यह चैक है तो हमको इसको बैंक भेजना चाहिए था तभी यह डिपॉजिट हो पाएगा लेकिन 31 दिसमबर 2009 तक जबकि हमने अपने अकॉन क्लोज किये तब तक हमने इस चैक को बैंक में जमा नहीं किया गया था तो यह जो हमारा पॉइंट है यह कहलाता है चैक जो रोकडबही में लिखे गया किन तो बैंक में संग्रा है तो नहीं भेजे गया और अगर हम टेबल देख जो रोकडबही में लिखे गया किन्तो बैंक संग्रा है तो नहीं भेजे गया चैक एंटाइट इन कैश्बुक बट नॉट सेंट टू बैंक वन हंडरेट सिस्टी फिफ्ट पॉइंट हम देख रहे है 250 का एक चैक बैंक भेज दिया गया तथा बैंक द्वारा जमा कर दिया गया किन्तो रोकडबही में इसका लेखा नहीं किया गया अब यहां पर एक चैक है जिसे हमने बैंक भेज दिया लेकिन रोकडबही में इसके एंट्रे नहीं कि ज एसी कंडिशन में जबके पास्बुक का क्रेडिट शेश हमारा आ रहा है और हमने एक चेक बैंक भेज दिया लेकिन रोकड भाही में इसकी प्रविष्ट्री हम नहीं कर पाए तो यहां पर हम टेबल देखते हैं कि ऐसे दशा में यह माइनस का पॉइंट है घट जाता है यहा हमारा समग किया गया कि रोकड भाही में लेकर नहीं किया गया तो यह सीधा सीधा सा पॉइंट हो जाएगा जबकि चैक संग्रा के लिए बेजा गया लेकिन रहा और ऐसे दिशा में जबकि संग्रा है तो भीजा गया जब आ रहता है और पास्बुक का क्रेडिट शेश हो जाता है तो टेबल में हम देखते हैं कि यह जो पॉइंट होता है वो इसमें एड हो जाता है जूड़ जाता है और यहां पर हम लिखेंगे चेक जो संग रहे तो भेज़े गया असंग रहे चेक से इंट बैंक बट नौट क्रेडिटेट तल ना और एट हंड़ेट से हम इसकी एंट्री करेंगे अब क्योंकि सारी एंट्री हमने यहां पर कर ली है और हम एड कॉलम में देखते हैं कि टोटल कितनी अमांट हो रही है तो वन हंड़ेट सिक्स्टी एट हंड़ेड और टैन मि इसको हम एड कर लेते हैं तो यह हो जाता है और अब इस टोटल एमांट को हम 6370 में से माइनस कर देंगे 850 को तो जो हमको आंसर मिलेगा 5520 उसे हम यह मानेंगे कि रोकड बही के अनुसार डेबिट श्रेश है बैलेंस एंस पर कैश्पूक डेबिट निमनलिकित सुचनाओं से 31 मार्च 2011 को बैंक समाधान विवेंट तयार किजिए पहला रोकड बही के अनुसार बैंक शीष 9750 दूसरा 25 मार्च को 500 रुपय का चेक बैंक में जमा किया गया जिसका संग्रहंट दो अप्रेल को हुआ तीसरा 26 मार्च को विजय को जारी किया गया 1000 रुपय का चेक भुपतान है तो 4 अप्रेल को प्रस्थित किया गया चौथा एक ग्राहक ने 400 रुपय सीधे बैंक में जमा किये जिसके सूचना 5 अप्रेल को प्राप्त हुई पाचवा बैंक ने 700 रुपय बीमा प्रेमियम के दिये जिसका लेखा रोकड बही में नहीं किया गया इस प्रश्ण में बैंक समाधान विबरंड हमको बनाना है और आधार क्यूंकि पस्ट रुप से दिया गया है रोकड बही के डेविट शेष को आधार मानते हुए प्लस करना है और किस पॉइंट को हमको माइनस करना है तो क्यूंकि रोकड बही का बैंक शेष यहाँ पर दिया हुआ है रोकड बही का डेविट शेष नोगजार साथ सो पचास तो सबसे पहले में इसके एंट्री कर लेंगे फाइनल अमांट वाले कॉलम में और उसके बाद हम ए लेकिन संग्रहन 2 April को हुआ इसके अनुसार हमको यह प्यता लग Rhee और तक वह संग्रहन नहीं हो पाया या संग्रह है और इस पॉइंट को हम देखते हैं तो यह हम को दिखता है माइनस का पॉइंट फर्स्ट जो रो है जिसमें रोकड भाई का डेबिट शेश अगर आधार माना जाए और उस कंडिशन में संग्रा भेजा गया चेक असंग्रहित हो जाएं तो इस पॉइंट को हम मायनस करते हैं तो 500 रुप-उपर जो पर उप्स्टे मोमें लकेंगे और यहां पर हिंगी संग्रा हेत्था भेजए गया चेक असंग्रहित और अमॉंट कॉलम में थापस हें यां सोग्यों जो पॉइंट है उसमें दिया गया है 26 मार्च को विजय को जारी किया गया एक हजार उपे का चेक भुपतान है तो चार अप्रेल को प्रस्तुत नहीं किया यहां पर हम जो फर्स पॉइंट देख रहे हैं टेबल में नर्गमित चेक भुपतान के लिए अप्रस्तुत उसी के यह पॉइंट आएगा एक अंदाजा हम इससे भी लगा रहा है कि चार अप्रेल को प्रस्तुत किया गया जबकि फाइनली इसको 31 मार्च तक प्रस्तुत हो जाना चाहिए था तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि नर्गमित चेक भुपतान के लिए अप्रस्तुत रहा और क के कॉलम में हम 1000 से इसके एंट्री करेंगे नेक्स्ट जो फूर्थ पॉइंट है हमारा उसमें दिया गया है एक ग्राहत ने 400 रुपया सीधे बैंक में जमा किये जिसकी सुचना 5 अप्रेल को प्राप्त हुई तो यहां पर हम देख रहे कि ग्राहत द्वारा सीधे बैंक में आगर या ने 500 में तो ग्राहत द्वारा सीधे बैंक में जमा किया गया और अमांट कॉलम हम लिखेंगे 400 इसके बाद प्राप्तान करता है तो इस कंडिशन में अगर रोकड़ खाते का debit balance हमारा आधार है तो यहां पर हमको 700 रुपय जो बीमा प्रीमियम के दिये हुए है उसको हमको जोड़ना होगा है उसमें जूड़ जाएगा और यहां पर हम देख रहे हैं कि अगर रोकड़ बही का debit शेश है तो हम देख रहे हैं कि अब जो आंसर आया है उसको हम पास्बुक का क्रेडिट शेश मानेंगे 9950 रुप निम्न सुचनाव पर 31 मार्च 2010 को राम एंड कंपनी का बैंक समधान विवरेंट बनाईए पहला रोकड़ पुस्तक में 7500 रुपय की debit बाकी थी पास्बुक से मिलान करने पर ग्यात हुआ दूसरा 1200 रुपय का एक चेक संद्रा के लिए जमा किया गया उसकी राशी अभी तक जमन नहीं हो पाई तीसरा 26 रुपय का एक चेक 28 मार्च को निर्मित किया गया परंतु उसे अभी तक भुकतान के लिए प्रिस्तुत नहीं किया गया चोथा 31 मार्च को बैंक ने ब्याज के 125 रुपय पास भुक में क्रेडिट कर दिये लेकिन उसका लेखा रोकर पुस्तक में नहीं हुआ पाचवा 25 रुपय बैंक वे पास भुक में लिखा हुआ है लेकिन रोकर पुस्तक में उसका कोई लेखा नहीं है इस प्रस्परश्ण में हम देख रहे हैं कि बैंक समाधा committeesन हमको तयार करना है और जो आधार है वो यह है कि रोकर पुस्तक में 750 रुपय की डेविट बाखी थी यानि कर रोकर पुस्तक के डेविट के आधार पर हमको बैंक रिकंसलेशन स्टेटमेंट तयार करना है और एसे कंडिशन में हम देखेंगे कि जो मारा टेबल है प्लस या माइनस का जो रूल है उसको देखने के लिए टेबल का फॉर्स्ट कॉलम देखेंगे जिसमें लिखा हुआ है रोकडबही के डेबिट शेस कि संग्रा है तो भेजेगे चेक आस अंघ्रकत या आएगा तो वारा सो रुपे की सामने लिखेंगे बा सब्स में नेच्ट्स है उसमें 225 रुपे का रिचेक निरगमी रहा अठाईस मार्च को लेकिन अभी तक वह बुक्तान के लिए प्रस्तुत नहीं है तो यहां पर we है कि फर्स्ट जो हमारा पॉइंट है निर्गमित चेक भुफतान के लिए अप्रसुत उसके अंतरगत यह पॉइंट आएगा और इसमें देख रहे हैं कि फर्स्ट कॉलम यानि कि रोकड भाई का अगर डेबिट श्रेश है तो यह प्लस हो जाएगा बढ़ जाती है राशी से दिया गया है 31 मार्च को बैंक ने ब्याज के 125 रुपए पास बुक में क्रेडिट कर दिये लेकिन उसका लेखा रोकड पुस्तक में नहीं किया गया तो 125 यह इसके अमाउंट है और सबसे मतफून बात है कि हमको देखना है कि डेबिट किया है क्रेडिट क्रेडिट कर दिये पास बुक में यह अमाउंट आती है क्रेडिट कर दिये तो यह प्लस का पॉइंट है हमको टेबल में दिखाई दे रहा है तो हम एड वाले पॉशन में इसको लिखेंगे बैंक ने ब्याज की राशी क्रेडिट की लेकिन उनका उल्लेग रोकड पुस्तक में नहीं किया गय करना है और 125 रुपय से अंट्री प्लस क्लाइड में करेंगे यह सारी अमांट इनर कॉलम वाला जो इमांट है चलिए प्लस कॉलम करना है तो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है यहां पर 25 रुपया बैंक में पास्बुक में लिखा तो हुआ है लेकिन रोकड पुस्तक में उसक प्लस और माइनस के कॉलर में लेकिन अगर हम इसको समझना चाहें तो हमको बहुत ध्यान देना होगा कि आय वह है लाद है यहानी है रोकड बढ़ रही है यह रोकड घट रही है इन सब चीजों को भी हमको ध्यान में रखना होगा तो फिलहार यहां पर क्योंकि 25 रुपेस ज इसमें हम लिखेंगे बैंक बेर पास्बूक में लिखा गया लेकिन रोकड पुस्तक में नहीं लिखा गया और 25 रुपेस में लिख देंगे तो कुल मिलाकर अब जब हम इसमें कैलकुलेशन करेंगे तो हम देखेंगे कि प्लस का जो दो पॉइंट है 2600 और 125 यानि कि 2725 देख रहे हैं कि हमारा जो बैलेंस आ रहा है वह आ रहा है 9000 और क्योंकि जो बेस था हमारा वो था रोकड़ भही का डेविट शेस तो जो अंसर आएगा उसको हम बोलेंगे पास्बुक का क्रेडिट शेस श्री रवी अजमेरा के निम्नलिकित विवरंड से दिनांग 31 मार्च 2009 को बैंक समाधान विवरंड तयार कीजिए पहला पास्बुक के अनुसार अधिविकल्ट ओवर्डॉप्ट एस पर पास्बुक 2000 दूसरा चेक काटे गये परंतु प्रस्तुत नहीं किये गये चेक इशु जमा किये गये किन्तु संग्रहित नहीं हुए 3600 चौथा बैंक ने लाभांज संग्रह किया 105 वा बैंक ने बैंक वे लगाए 50 रुपिस चटवा आदेशा अनुसार बैंक ने ड्रॉप्ट निर्गमन किया 1050 यहां पर जब हम बैंक समाधान विवरंड बनाएंगे तो वहां हमारा आधार होगा पास्बुक के अनुसार अधिविकर्ट जिसको कि हम फाइनल अमॉंट कॉलम में लिखेंगे 2000 अब आये देखते हैं कि इसमें से कौन-कौन से मदों को जोड़ना है किन मदों को घटाना है तो सबसे पहले हमको पॉइंट दिख रहा है चेक काटे गए प लिखेंगे लिखेंगे निर्गमेत चेक के लिखेंगे small . अपॉइंट आए उरक पॉइंट को लेखेंगे आपके बने मरेख्षा्वूंट पॉइंट अप्यू फ क्यो आप से आप पर माइनस का पॉइंट होगा तब जब की पास्बूक का अधिव पुश्य था तो माइनस वाले पॉश्चन में हम इसे माउंट को लिग देंगे संग्रहेत्व भेजे गया चक असंग्रहेत् और फॉर्थ पॉइंट हम यहाँ पर देख रहे हैं जबके बैंक ने लाभांट संग्रहेत्ट किया है यह एक प्रकार की आया है और दूसरा एक हमको ध्यान में रखना है वह यह है कि बैलेंस पर पास्बूक हम देख रहे हैं पास्बूक के ओडी क्या अधार पर अधिविकल्ट है यह प्लस हो जाएगी यहां पर हम लिखेंगे बैंक ने लाभांट संग्रह किया और हम प्लस वाले लिख देंगे अमांट कॉलम में उसके बाद नेक्स्ट फिफ्ट पॉइंट हम देख रहा है बैंक ने बैंक यहां पर लगा रहा है और पास्बूक का अमांट को हम अमांट कॉलम में लिख देंगे सिक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं आदेशा नुसार बैंक ने ड्राफ निर्गमन किया अब क्यूंकि बैंक ड्राफ्ट यहां पर इस्टू किया गया है एक्सवेंस है यहां पर और वन थाउजन पूप्टी रुपीज जो अब है 1300 तो 1300 को में अमांट कॉलम में में लिख देंगे 1300 को जब हम 2000 में अड्र कर देंगे 3300 हो जाएगा माइनस का टुटल देख रहे हैं कि 4700 जाए रहा है इसमे 3300 माइनस करेंगे तो यह जो मारा अंसर जो मारा है करेंगे 1400 हम देखरें माइनस में वह आ रहा है यानि कि इसको हम बैलेंस एस पर कैश्फू कि यानि रोकर भाई के डेबिट रिष्ट क्याधार पर मानेंगे 1400